Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने फेसबुक अकाउंट par reels video kaise upload kare. तो अगर आप अपने Facebook par reels upload करना चाहते हैं या फिर रील्स बनाना चाहते हैं तो कैसे आप करेंगे, चलिए मैं आपको बता देता हूं। बहुत ही ईजी है। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में आना है, फिर आपको अपने फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दीजिए, मैं फेसबुक का फुल वर्जन वाला ऐप यूज़ कर रहा हूँ। तो अगर आप लोग फेसबुक लाइट यूज़ कर रहे हैं तो उसमें सेटिंग थोड़ा सा अलग हो सकता है, लेकिन लगभग वही सेटिंग रहेगी। ओके, तो यहाँ पर मैं फेसबुक ऐप को ओपन कर लेता हूँ। अब ऐप में आने के बाद यहाँ पर देखिए ऊपर आपका फेसबुक का प्रोफाइल आइकन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर आप अपने फेसबुक के अकाउंट में आ जाएंगे। ओके, अब यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा, जब आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ आपको रील्स का ऑप्शन मिलेगा। आपको यहाँ रील्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर आपके मोबाइल की गैलरी ओपन होकर आ जाएगी। तो आपका जो भी रील्स वीडियो है वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। रील्स वीडियो ज़्यादातर एक मिनट से कम का ही होता है, तो उसको रील्स बोलते हैं या फिर शॉर्ट्स बोलते हैं। तो अगर आपका कोई ऐसा वीडियो है जो एक मिनट से कम का है तो आप उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आप चाहें तो रील्स क्रिएट भी कर सकते हैं। यहाँ ऊपर देखिए कैमरे का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे परमिशन मांगेगा, आपको अलाउ कर देना है। फिर आप यहाँ से रील्स वीडियो बना सकते हैं। फिलहाल हम लोग अपने गैलरी से ही रील्स वीडियो अपलोड कर लेते हैं। तो यहाँ मैं गैलरी में आ गया हूँ। अब यहाँ पर मैं अपना पहले रील्स वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ से मैं रील्स वीडियो ले लेता हूँ अपना, मैंने एक बनाया था। तो ये देखिए मैंने अपना रील्स वीडियो सेलेक्ट कर लिया। तो यहाँ पर रील्स आ चुका है। अब यहाँ नीचे देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा एडिट रील, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो अब देखिए यहाँ पर नीचे में आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर ऐड का ऑप्शन, आप चाहे तो और भी वीडियो ऐड कर सकते हैं। रिप्लेस करना चाहते हैं इस वीडियो को तो रिप्लेस भी कर सकते हैं। एडजस्ट करना है तो एडजस्ट कर लीजिए, स्पीड बढ़ाना है तो वो भी कर सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं, रिवर्स कर सकते हैं, स्प्लिट कर सकते हैं, यानी कि बीच से इसको कट कर सकते हैं। अगर कोई पार्ट आपको पसंद नहीं है तो उसको कट करके हटा दीजिए। अगर आपको ऑडियो डालना है तो यहाँ नीचे देखिए ऑडियो का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कीजिए। तो यहाँ से आपको बहुत सारे म्यूजिक्स मिल जाएंगे, यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं। जैसे मैं सर्च कर लेता हूँ हिंदी सॉन्ग, तो यहाँ से आप अपने मनपसंद का म्यूजिक सर्च करके यहाँ से ऐड कर सकते हैं। यहाँ से आप चला कर देख सकते हैं। अगर आपको ऐड करना है तो यहाँ तीन डॉट है, इस पर क्लिक कीजिए। फिर आपको यहाँ पर सेलेक्ट पर क्लिक कर देना है। फिलहाल मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। ओके, अब देखिए यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा टेक्स्ट का, यहाँ टेक्स्ट पर क्लिक कीजिए तो यहाँ पर आपको टेक्स्ट लिखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से टेक्स्ट लिख सकते हैं। ओके, तो फिलहाल मैं इस टेक्स्ट को डिलीट कर देता हूँ। तो आपको जो भी ऐड करना है वो यहाँ पर आप ऐड कर लीजिए। इसके बाद आपको डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ देखिए नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। फिर ये प्रोसेसिंग होने लग जाएगा, तो आपको थोड़ी देर वेट करना है।
अब यहाँ पर आपको अपने रील्स वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिखना है। तो आपका रील्स वीडियो जिस भी बारे में है उसका आप डिस्क्रिप्शन लिख दीजिए। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ समर वैकेशन। ओके, तो आप जो भी लिखना चाहते हैं वो लिख दीजिए। इसके बाद अगर आप हैशटैग लगाना चाहते हैं तो हैशटैग लिखकर आप लिख दीजिए। जैसे मैं लिख देता हूँ विलेज। ओके, तो आपको जितना हैशटैग लगाना है वो आप लगा लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा पब्लिक, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ से आप इसकी विजिबिलिटी चेंज कर सकते हैं। आप चाहे तो इसको केवल फ्रेंड को दिखाइए या फिर फ्रेंड के अलावा जो भी फ्रेंड्स हैं उनको दिखा सकते हैं, या फिर इसको पब्लिक कर सकते हैं ताकि हर कोई देखे, चाहे वो फ्रेंड हो या ना हो। फिर यहाँ पर है टैग पीपल, आप चाहें तो किसी को टैग भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स को। लोकेशन ऐड कर सकते हैं, यहाँ देखिए लोकेशन का ऑप्शन है, यहाँ से आप लोकेशन ऐड कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें करने के बाद अब आपको यहाँ पर शेयर नाउ पर क्लिक कर देना। आप चाहे तो इसको पहले यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको शेयर नाउ पर क्लिक कर देना है। अब आपका जो रील वीडियो है वो अपलोड होने लग जाएगा, तो आपको थोड़ी देर के लिए वेट करना है। तो अभी आप देख सकते हैं हमारा रील वीडियो अपलोड हो चुका है। यहाँ पर देखिए ऊपर मैसेज भी आ चुका है, तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखिए ये हमारा रील वीडियो है। अब यहाँ से आप इसको लाइक कर सकते हैं, इस पर कमेंट कर सकते हैं यहाँ से, और आप चाहें तो इस रील वीडियो को किसी के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अब जब भी कोई Facebook par reels video देखेगा तो उसमें आपका भी रील आने की संभावना रहेगी। तो इस प्रकार से आप अपने फेसबुक अकाउंट पर रील वीडियो अपलोड कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।